नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, एनसीबी लगातार कुछ ना कुछ काम में लगी हुई है। ये बात और है कि उसके द्वारा पकड़े गए ज़्यादातर या यूँ कहें कि दो तीन लोगों को छोड़कर सभी लोग जो है जमानत पर बाहर आ चुके हैं। उसका कारण भी मैं आपको बताऊंगा और साथ में अब जो हालिया तौर पर एनसीबी ने कार्यवाही की है उस पर मैं आज की वीडियो में चर्चा करूंगा। एनसीबी जब से एसएसआर केस में आई थी तब से लगातार अपना काम कर रही है और समय-समय पर किसी ना किसी को अरेस्ट भी कर रही है, बल्कि लगातार लोगों से पूछताछ भी कर रही है। एनसीबी ने हाल ही में जो है दिया मिर्जा की एक्स मैनेजर राहिला फर्नीचर वाला को अरेस्ट किया था। आप सबको पता है, आप सबने सुना होगा। इसके अलावा एनसीबी ने 200 किलो, 200 किलोग्राम विदेशी गांजा बरामद किया है। ये गांजा जो है पार्सल के रूप में बाहर से लाया गया था, जो मुंबई में लाके स्टोर किया गया था। दरअसल पहले तो एनसीबी ने जो है राहिला को अरेस्ट किया, जो कि दिया मिर्जा की एक्स मैनेजर थी। उसके बाद राहिला की बहन शाइस्ता को गिरफ्तार किया और साथ में एक ब्रिटिश पासपोर्ट धारक करण सजनानी को अरेस्ट किया। करण सजनानी जो था वो राहिला का फ्रेंड है। रविवार को यानी कल तीनों को कोर्ट के सामने पेश किया गया था, जहां शाइस्ता को तो जो है जमानत दे दी गई है, लेकिन राहिला और करण को दो दिन की एनसीबी कस्टडी में भेज दिया गया है। एनसीबी उम्मीद जता रही है कि राहिला और करण से पूछताछ में जो है बॉलीवुड के कई बड़े नामों का खुलासा होगा। हालांकि अभी तक जो है दिया मिर्जा का कोई रोल ड्रग केस में नहीं मिला है। करण के घर से हाल ही में जो 200 ग्राम 200 किलोग्राम गांजा मिला था, करण ने अपने घर पर एक बड़ा सा मिक्सचर रखा हुआ था, उसी में गांजे को स्टोर करके रखा जाता है। जितनी भी कॉल जो गांजे के लिए आती थी, जितनी भी डिमांड गांजे के लिए आती थी, तो करण वो सारी डिमांड जो है करण के पास आती थी। करण उन्हें गांजे की सप्लाई करता था और पेमेंट कभी भी जो है अपने अकाउंट में नहीं लेता था। यानी जो पेमेंट आती थी वो सारी पेमेंट आती थी राहिला के गूगल पे अकाउंट पर। खुद का जो सप्लाई करता था खुद करता था, पेमेंट लेता था राहिला के अकाउंट पर। यानी ये बात क्लियर है कि करण और राहिला जो है दोनों ड्रग का कारोबार करते थे, मिलकर कारोबार करते थे और बहुत बड़े लेवल पर। एनसीबी सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि करण यह गांजा जो है पाँच हज़ार रुपये प्रति ग्राम की दर से बेचता था। आप सोच के देखिए, पाँच हज़ार रुपये प्रति ग्राम सोने के रेट से हो गया है, कम से कम सोने से भी ज़्यादा। उसके ग्राहकों में बॉलीवुड के लोग ज़्यादा शामिल थे, चाहे वो फिल्मों से जुड़े हों या टीवी जगत से। ऐसा भी नहीं है कि करण यह जो ड्रग है सिर्फ मुंबई में फिल्म वालों को ही सप्लाई करता था। गोवा में, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, मेघालय, यहाँ तक कि पूरे भारत में जो है जगह-जगह पर यह कारोबार फैला हुआ था। कहा जा रहा है कि 31 दिसंबर की रात से पहले यह गांजा अगर पकड़ा जाता तो ये जो मात्रा 200 किलोग्राम की है ये 450 किलोग्राम होती। अब आप जो है खुद समझ सकते हैं कि मुंबई में ड्रग के पैर कितने अंदर तक धंसे हुए हैं। आप समझ सकते हैं कि ड्रग का नाम आते ही नेता से लेकर अभिनेता तक क्यों तिलमिला जाते हैं।
वैसे कहा तो अभी ये भी जा रहा है कि करण और राहिला से कई बड़े नामों का खुलासा होने वाला है, क्योंकि ये मुंबई में बड़े सप्लायर्स में से एक थे। कई यूट्यूबर्स भी जो है ये दा, ये दावा कर रहे हैं कि बड़ी बड़ी मछलियाँ अब पकड़ी जाने वाली हैं। लेकिन अगर हम एनसीबी के पिछले रिकॉर्ड पर नज़र डालें तो ऐसी संभावनाएँ कम ही नज़र आती हैं। बाकी लोग क्या सोचते हैं मुझे उस बात से मैं मैटर नहीं करता है, लेकिन मुझे लगता है कि अब भी कोई बड़ा नाम सामने नहीं आने वाला है। आ जाए तो अच्छी बात है, लेकिन अगर पिछले रिकॉर्ड के आधार पर बोला जाए, देखा जाए तो अभी ऐसा कोई बड़ा नाम सामने वा, आने वाला नहीं है। वैसे इससे पहले भी जो है रीगल महाकाल का आपको सुना होगा, बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था। रीगल महाकाल के टाइम पर भी जो है वो बड़ा सप्लायर बताया बताया जा रहा था, जिसके बाद कहा जा रहा था कि एनसीबी ने मुंबई से ड्रग की सभी चेन जो है समाप्त कर दी है, पूरी चेन ख़त्म कर दी है। उसके बाद कहा जा रहा था कि बड़ा सप्लायर है तो अब जो है बड़े बड़े नाम सामने आने वाले हैं। बॉलीवुड में कोई सप्लायर नहीं बचा है, ये रीगल महाकाल के टाइम पर कहा जा रहा था। और अब देख लो राहिला और करण सजनानी, 200 किलोग्राम का गांजा बहुत बड़ा अमाउंट होता है। रीगल महाकाल के दौरान भी कहा जा रहा था कि बड़े नाम सामने आने वाले हैं, क्योंकि ये सबसे बड़ा सप्लायर था, सभी लोगों को यही ड्रग सप्लाई करता था। लेकिन कितने नाम सामने आए आपको खुद पता है। उसी तरह अब कहा जा रहा है कि बड़े नाम सामने आने वाले हैं, देखते हैं कितने नाम सामने आएंगे। अगर नाम सामने आते हैं तो बहुत अच्छी बात है और नाम सामने आने भी चाहिए। इतना बड़ा सप्लायर है, 200 किलोग्राम गांजा अपने घर में स्टोर करके रखता है, तो सीधी सी बात है कि बड़े-बड़े जो कंज्यूमर हैं, ड्रग के कंज्यूमर हैं, उन तक गांजा सप्लाई होता होगा। अगर अभी भी नाम सामने नहीं आता है तो 100% इसमें कहीं ना कहीं धांधलेबाजी हो रही है। आप भी अपनी राय इस गांजे पर 200 किलोग्राम की जो क्वांटिटी है, जो अमाउंट है, अपनी राय ज़रूर देना। क्या कोई बड़ी मछली पकड़ में आ सकती है, इस बारे में भी आप ज़रूर बताना। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।